हेलो एवरीबॉडी, हम लोग आज एक कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है Mathematics for Physics. इसमें जो भी कठिनाई आती है physics के अंदर में, जब आप शुरुआत करते हैं एज ए एलेवेंथ स्टूडेंट और ट्वेल्थ स्टूडेंट, तो आपको पहला जो चीज़ है वो सामने में आया आ जाता है कि डायरेक्ट आपको एक इक्वेशन दे दिया जाता है, x is equals to t cube, then find out acceleration, acceleration at t is equals to two second. तो आप लोग तो उस टाइम डेरिवेटिव पढ़े नहीं होते हैं, क्योंकि मेरे ख्याल से सीबीएसई वालों का जितनी भी है वो ट्वेल्थ के बाद ही शुरू होता है डेरिवेटिव का पार्ट। वैसे शुरुआत होता है डिफरेंशिएबिलिटी के बारे में थोड़ा डिस्कस किया जाता है इलेवेंथ में, बट तब शुरुआत में ये दिक्कत आती है इस तरीके का। तो इस तरीके की चीज़ों को रिमूव करने के लिए हम लोगों ने सोचा है कि भाई ये कोर्स स्टार्ट किया जाए। इस कोर्स में हम लोग जितनी भी बेसिक चीज़ें हैं physics से रिलेटेड और physics के लिए, उन सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। Mathematics एज अ सब्जेक्ट बहुत ही वास्ट है और इसको पूरा कवर करना बहुत ही लंबा टास्क होगा हमारे लिए। तो हम लोग सिर्फ मैथमेटिकल टूल जितनी ज़रूरत ज़रूरी चीज़ें हैं physics के लिए उसको हम लोग यहाँ अप्लाई करेंगे। तो हम लोग शुरुआत करेंगे बहुत ही बेसिक चीज़ों से, फंक्शन से, फिर हम ग्राफ के बारे में थोड़ा बहुत जानेंगे क्योंकि ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है physics में, और किसी किसी इक्वेशन से को देख करके हमको बताना पड़ता है कि ये इस ये किस तरीके का नेचर शो करता है। कभी-कभी हमें पता करना पड़ता है कि वो लीनियर नेचर है या फिर नॉन लीनियर है या किस तरीके का है। तो इस तरीके की चीज़ें हमें बहुत काम आती है। आपका जब आप स्टार्ट करते हैं वर्क वाला चैप्टर, तो उसमें भी आपको जो इंटीग्रेशन का यूज़ होता है, और न्यूटन्स लॉ में भी आप शुरुआत करेंगे तो आपको मेनली एक्सेलरेशन फाइंड आउट करने के लिए D V by D T का यूज़ होता है। तो वो सब चीज़ें भी है। और इसी के साथ हम लोग अभी शुरुआत करते हैं चैप्टर का, और, और हम लोग शुरुआत करते हैं फंक्शन से।